कृषि कानून तो वापस हो गए थे, पर अब क्यों प्रदर्शन करने जा रहे किसान? क्या है मांगें? कृषि कानून तो वापस हो गए थे, लेकिन एमएसपी समेत कई मांगों को लेकर अन्नदाता फिर सड़क पर उतरने जा रहे हैं। किसानों ने 13 फरवरी को दिल्ली कूच करने का ऐलान किया है। किसानों ने बड़े प्रदर्शन की तैयारी की है। किसानों की चेतावनी के बाद प्रशासन की चिंता भी बढ़ गई है कि कहीं फिर से 2020 जैसा ही प्रदर्शन ना हो। सरकार की सबसे बड़ी चुनौती पंजाब और हरियाणा के किसानों को लेकर है। किसान आंदोलन को लेकर सियासत भी जोर पकड़ने लगी है। सवाल है कि किस सियासी दल ने किसानों को समर्थन का ऐलान किया है और आखिर किन मांगों को लेकर किसान संगठन फिर दिल्ली की ओर कूच कर रहे हैं। इस बीच किसान आंदोलन को लेकर पुलिस की क्या क्या तैयारी है? किसानों के मार्च को लेकर पुलिस हाई अलर्ट पर है। पंजाब से लेकर दिल्ली तक बॉर्डर पर सुरक्षा सख्त कर दी गई है। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर बैरिकेडिंग करके हर गाड़ी की चेकिंग की जा रही है। अंबाला में पुलिस ने सड़क पर कंटीले तार लगाए हैं तो दूसरी तरफ सिंघू बॉर्डर पर भी किसानों को रोकने के लिए पूरी तैयारी की गई है। बॉर्डर पर बैरिकेडिंग के साथ साथ ड्रोन से भी निगरानी की जा रही है। किसानों के मार्च को लेकर हरियाणा के अंबाला में पुलिस ने सुरक्षा कड़ी कर दी। सीमाओं को सील कर दिया गया है। बीएसएफ जवानों को तैनात कर सुरक्षा का फुलप्रूफ प्लान बनाया गया है। किसानों के दिल्ली चलो प्रदर्शन को लेकर झज्जर में भी पुलिस बल अलर्ट पर है। किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए पुलिस के जवानों ने जमकर अभ्यास किया। दिल्ली के टिकरी बॉर्डर पर पुलिस के जवान एक एक गतिविधि पर पैनी नजर बनाए हुए हैं। दिल्ली की सभी सीमाओं पर कड़ी सुरक्षा बरती जा रही है। निगरानी के लिए ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। पुलिस कमिश्नर संजय अरोड़ा सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने खुद टिकरी बॉर्डर पहुंचे। सूत्रों के मुताबिक किसान अपने ट्रैक्टर से दिल्ली आ सकते हैं। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, केरल और कर्नाटक से किसान आएंगे। अब तक इस आंदोलन को लेकर किसान संगठन सौ से ज्यादा मीटिंग कर चुके हैं। असामाजिक तत्व इस आंदोलन में शामिल होकर कानून व्यवस्था खराब कर सकते हैं। सरकार से मांग। किसानों ने सरकार से मांग की है कि उन्हें एमएसपी की कानूनी गारंटी दी जाए, किसानों को पेंशन की सुविधा हो और फसल बीमा दिया जाए। किसान और मजदूरों की कर्ज माफी की मांग भी हो रही है। सबसे प्रमुख मांग ये है कि 2020 में हुए किसानों के प्रदर्शन के दौरान जिन लोगों पर केस दर्ज किए गए थे, उन्हें रद्द कर दिया जाए।
संयुक्त किसान मोर्चा गैर राजनीतिक और किसान मजदूर मोर्चा पंजाब हरियाणा में होने वाले प्रदर्शन की अगुवाई कर रहा है। इन दोनों संगठनों के साथ 200 से अधिक किसान संघ शामिल हैं। किसानों आंदोलन में सियासी दल भी कूदते दिखाई दे रहे हैं। चुनाव में किसानों को साधने के लिए कांग्रेस ने आंदोलन को समर्थन देने का ऐलान किया है। किसानों के समर्थन में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने केंद्र सरकार पर सवाल उठाए हैं।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।